बिग बॉस वीकेंड का वार, शनिवार का वार, है ना? क्योंकि अब ये जो वार हैं अपने, ये अब शनिवार और शुक्रवार के हो गए हैं। यानी कि जो रविवार है, रविवार को रवि किशन आने वाले हैं। चलिए बात करते हैं कि भाई आज क्या क्या चीज़ें हुई क्या क्या रियलिटी चेक इन लोगों को मिला, किस तरीके से घर में माहौल अब बदल रहा है। शहज़ादा जो कि बहुत बहुत जोश के साथ घर में एंटर हुआ था कि मैं हूँ शहज़ादा, जब मैं बॉर्न हुआ था मैं तभी से शहज़ादा हूँ। लेकिन शहज़ादे की जो जर्नी है वो काफ़ी छोटी रही बिग बॉस के घर के अंदर। हालाँकि उम्मीद नहीं थी कि ये इतनी छोटी हो सकती है, लेकिन क्या करे भाई, शहज़ादा गायब ही हो गया था शो से और नहीं नज़र आ रहा था वो। और शायद वो डर रहा था, जैसा कि किसी ने तो बोला कि शहज़ादा डरता भी है कुछ बोलने से पहले। तो ये वाली चीज़ भी हमें तो नज़र आई कि नहीं बोलने और अपनी इन्वॉल्वमेंट कम रखने और लास्ट में एक फ़ाइट उसकी रजत के साथ हुई जहाँ पे उसने बोला कि एक ही बार तो बोला उसने, भाई तुझे फ़ोन आएगा और तू माफ़िया माँगता फिरेगा। ये वाला डायलॉग चलो उसका फ़ेमस हो गया बिग बॉस के घर में आने से। तो ये चीज़ें हमें देखने को मिली कि भाई शहज़ादा घर से बेघर हो चुका है। घर में वाइल्ड कार्ड एंट्री होने वाली है दो लोगों की, दिग्विजय राठी और कशिश। देखो, मैं इन दोनों को पहले से नहीं जानती हूँ, लेकिन मुझे जितना स्टेज पे मैंने देखा है सलमान सर के आगे, भाई कशिश थोड़ा कम बोल लेती क्योंकि सलमान सर चिढ़ गए थे लास्ट में, है ना। और जिस तरीके से उन्होंने कहा है कि भाई ठीक है जाओ, घर के अंदर तुम क्या करने वाले हो, भगवान मालिक है तुम दोनों का, है ना। तो मुझे दिग्विजय थोड़ा सेंसिबल लगा है, वो मुझे समझदार भी लगा है, वो स्टेज पे सलमान सर के आगे लड़ना भी नहीं चाहता था। लेकिन कशिश बाप रे पूरी तैयारी के साथ आई थी, है ना, पूरी तैयारी के साथ आई थी कि सब जितने चिट्ठे हैं सारे वो सलमान सर के आगे ही खोल देगी। देखो ये हर साल ही होता है, हर साल की ये कहानी हो गई है कि ये दो लोगों को बुला के ले आते हैं और फिर वो अपनी कहानियाँ सुनाते रहते हैं। पिछले साल आप सबको याद होगा अगर, तो लास्ट में अभिषेक और ईशा को बुलाया था, जहाँ पे दोनों एक दूसरे के ऊपर एलिगेशंस लगा रहे थे। तो वैसे ही इस बार इनको बुला लिया है। हालाँकि ये वाइल्ड कार्ड्स हैं दोनों, क्योंकि इससे पहले अगर वाइल्ड कार्ड्स दो कपल अगर आए थे तो वो हमको याद आ रहा है कि विशाल आए थे और मधुरिमा आए थे, दोनों ही वाइल्ड कार्ड आए थे और दोनों की जो कहानी रही वो आप सबको याद ही होगी। तो इस बार भी वाइल्ड कार्ड तो आए हैं। और कशिश मुझे बहुत तेज़ मतलब ऐसा लगा है कि वो बातों से उसके कोई जीत नहीं सकता है। देखते हैं अब घर में आके ये लोग क्या धमाल मचाते हैं। लेकिन मुझे लड़का सेंसिबल लगा है, जो दिग्विजय राठी है वो मुझे सेंसिबल लगा है। कशिश मुझे तेज तर्रार सी लग रही है। अब घर के अंदर ये क्या धमाल मचाने वाले हैं वो तो जब घर के अंदर आएँगे तो ही पता चलेगा।
चलिए तो हमने बात कर ली शहजादे की, वाइल्ड कार्ड्स की। अब हम बात करते हैं शिल्पा जी की, है ना? क्योंकि शिल्पा जी को बहुत प्रॉब्लम है Shrutika से, क्योंकि वो लास्ट में जो प्रॉब्लम नज़र आई, उन्होंने कहा Shrutika से कि Shrutika, एक बात बता, अगर तुझे इतनी ही प्रॉब्लम थी Vivian के टोन से, तेरे को इतना ही डिमीनिंग लग रहा था, डिसरेस्पेक्टफुल लग रहा था Vivian का टोन, तो जब सलमान सर ने पूछा तो तू इतनी सॉफ्ट कैसे हो गई, तू इतनी सॉफ्ट स्पोकन कैसे हो गई, तू वहाँ पे भी अपने तरीके में बात करती, क्योंकि कल रात तक तो तू बहुत चिखम चिल्ली कर रही थी, बहुत तेज़ तेज़ से बोल रही थी, तो अब अचानक सलमान सर के आगे क्या हो गया? देखो, ये चीज़ तो हमने भी नोटिस करी है कि Shrutika जब सलमान सर के आगे होती है तो वो बड़ी प्यार से बात करती है, वो ना सलमान सर मैं कहना चाहती थी, तो वो बड़ी सॉफ्ट और बड़ी प्यार से बेबी बन जाती है बिल्कुल। लेकिन अगर हम सलमान सर के बगैर देखें फिर तो एक अलग ही Shrutika हमें देखने को मिलती है। लेकिन पॉइंट ये नहीं है, इस पॉइंट पे तो हम चलो बात कर ही लेंगे कि हाँ वो Shrutika डिफरेंट तो रहती है, वीकेंड के वार पे वो कुछ और होती है और वीक डेज में कुछ और होती है। लेकिन मेन जो मुद्दा है यहाँ पे वो है कि Shrutika के पीछे पड़ी शिल्पा जी, क्योंकि शिल्पा के पीछे पड़ी हुई है Shrutika. आप सबने अगर देखा हो तो जो वो वाला टास्क हो रहा था स्टार्टिंग में, वो किंग और क्वीन वाला जो टास्क हुआ था, उसमें भी जब Shrutika से पूछा गया कि एज कार्ड यहाँ पे कौन खेल रहा है, तो Shrutika ने क्लियरली बोला कि यहाँ पे अगर कोई एज कार्ड खेल रहा है तो वो है शिल्पा मैम, और वो ही हैं जो कि अपने आप को दिखाती है कि मैं बहुत मैच्योर हूँ, मैं बहुत समझदार हूँ, और फिर वो अपने एज कार्ड को बार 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 अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से लेके आती रहती हैं। यहाँ पे वो मदर भी बन जाती हैं सबकी, और अगर किसी को कोई बात बुरी लग गई है इनकी तो पूरी ट्राई करती हैं कि उससे जाके उससे बात करके वो जो चीज़ है उसको कन्विंस करके वो आए और अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रख के आए, और जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू हो उसके अकॉर्डिंग लोग फिर उनके बारे में सोचें। मतलब वो हर चीज़ को पॉजिटिव बना देती हैं। और मुझे नहीं लगता है कि वो गेम को किसी एक तरीके से खेल रही हैं, वो बड़ा न्यूट्रल रह के गेम को खेल रही हैं। तो जो Shrutika ने एक्सपोज किया है शिल्पा मैम को, और वो काफ़ी दिनों से करती भी आ रही है, पिछले वीकेंड के वार से ही Shrutika का थोड़ा सा हटा हुआ है। और एक और जगह पे सलमान सर ने पूछा Shrutika से कि यहाँ फेक बन के दिन कौन गुजार रहा है, ये वाली भी बात पूछी कि फेक बन के यहाँ पे कौन है जो अपने दिन निकाल रहा है। तो Shrutika ने क्लियरली कहा कि सर वो भी हैं शिल्पा मैम, वही हैं जो कि बड़ी न्यूट्रल बन के रहती हैं, बड़ी स्वीट सी बन के रहती हैं सभी के आगे। वो अगर करणवीर और Vivian दोनों में से चूज़ करने की बारी आती है तो वो बड़ी अच्छे से केवी को छोड़ के Vivian को चूज़ कर लेती हैं और देखो, ये बातें उसने लास्ट में केवी से भी करी। अब ये बात केवी को क्यों नहीं समझ में आ रही है, भगवान जाने, ठीक है। लेकिन मुझे Shrutika के बात में दम लग रहा है और मुझे यही, ये भी लग रहा है कि Shrutika जिस तरीके से टारगेट कर रही है शिल्पा जी को, कहीं ना कहीं शिल्पा जी को ये लग रहा है कि यार ये तो मेरी पोल पट्टी खोल रही है और इसीलिए आज शिल्पा जी को बड़ी दिक्कत सी महसूस हो रही थी कि भाई Shrutika तूने अपने पॉइंट को क्लियरली क्यों नहीं रखा सलमान के आगे जब उन्होंने पूछा तो। तो मैं वहाँ पे ये समझती हूँ कि Shrutika जो बोल रही थी कि वो मेरे लिए मतलब वो मेरा फ़ैन मोमेंट होता है जब सलमान सर के आगे मैं बोलती हूँ तो, तो मैं उनके आगे चीखम चिल्ली नहीं कर सकती और मैं इसीलिए मैंने बड़े ही प्यार से उसको बोला। तो यहाँ पे मैं मान लेती हूँ कि Shrutika का फ़ैन मोमेंट होगा, लेकिन Shrutika स्मार्ट है, ये बात हमें भूलनी नहीं चाहिए। वो बहुत स्मार्ट है, वो बहुत स्मार्टली गेम को खेल रही है। जिस तरीके से Vivian की खटिया उसने खड़ी कर रखी है ना, Vivian जो कि Bigg Boss का लाडला है, आप ये देख रहे हो शो में क्या Vivian एक बार भी कुछ गलत नहीं बोल रहा है? क्या Vivian का जो टोन है वो वाकई में गलत नहीं है? क्योंकि जब जब चाहत और Shrutika दोनों ने इस बारे में बात करने की कोशिश की है तब तब सलमान सर भी पॉइंट को चेंज कर दे रहे थे। ऑब्वियस ही बात है कि मेकर्स उनके कान में बोल रहे थे कि सर हमें ये वाली बात तो सुननी ही नहीं है, मतलब Vivian के अगेंस्ट हमें एक भी वर्ड सुनना नहीं है और ये हमें बड़ी क्लियरली नज़र तो आ रहा था। अच्छा, करणवीर को आज एक और नाम दे दिया गया और वो नाम क्या दिया गया है करणवीर को? यार मैंने कहीं तो लिखा था बटर, हाँ करण बटर, ऐसा कुछ करके कि भाई बटरिंग तुम बहुत अच्छी करते हो। तो करण तुमको खुद थोड़ा सा ना समझना पड़ेगा कि तुमको कभी ननंद वीर कहा जाता है, कभी तुमको बटर कहा जा रहा है कि भाई तुम्हारे नाम से बटर बिकेंगे, तुम इतनी ज़्यादा बटरिंग कर रहे हो। तो करण वाकई में यार तुम, तुमको समझ में क्यों नहीं आ रहा? Shrutika को ये चीज़ समझ में आ रही है कि शिल्पा जी तुम्हें कहीं भी चूज़ नहीं कर रही हैं, फिर तुम उनके पीछे पीछे क्यों घूम रहे हो? Shrutika ने बड़ी क्लियरली लास्ट में करण से कहा कि भाई अगर एक ही फीलिंग हम दोनों को आती है कि जब टाइम ऑफ गॉड बनाना था तब शिल्पा जी ने बड़ी कन्वीनियंसली ये कह दिया कि आ, मैं देखना चाहती थी कि Vivian कैसा टाइम ऑफ गॉड बनेगा। तो ये बात मेरे दिमाग में आ रही है, करण तेरे दिमाग में भी यही बात आ रही है कि क्या वो ये सोचती हैं कि करण इस चीज़ को बड़ी ही नॉर्मल तरीके से ले लेगा लेकिन Vivian भड़क जाएगा। तो अगर हम दोनों के दिमाग में एक ही चीज़ आ रही है तो it means कि ये बात है, एक्चुअली है और वाकई में ये बात तो है। करण तुमको ये बात अगर समझ में आ जाए तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि शिल्पा तुम्हारे लिए कहीं भी स्टैंड लेती हुई नज़र तो नहीं आ रही थी। कल कीचड़ वाले टास्क में भी वो चुम के साथ जाके खड़ी हो गई, वो चुम को हर बार Very deserving very sweet very polite very फलाना ढिमकाना, पता नहीं क्या क्या बोलती हैं, लेकिन करण के लिए वो कभी स्टैंड नहीं लेती हैं। जबकि करण है वो कभी भी सामने से एक क्वेश्चन भी शिल्पा से नहीं करता है और मुझे भी वो चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है करण की। करण को क्वेश्चन पूछना चाहिए। आज जिस तरीके से करण ने वो रैंकिंग भी दी ना, उसमें शिल्पा को उसने ग्यारहवें नंबर पे रखा। समझ रहे हो आप कहाँ है भाई शिल्पा का गेम? करण किस नज़रिए से देख रहे हो? वो तुम्हारी फैमिली है, तुमने इस नज़रिए से देखा। चुम को तुमने बारहवें नंबर पे रखा हो भाई साहब। क्या कर रही है चुम घर के अंदर? हाँ ये कर देती है कि तुम्हारे काम को वो कर देती है, तुम्हारी दाढ़ी बना देती है, तुम्हारी दाढ़ी कलर कर देती है, तुमको बाम लगा देती है, ये सारी चीज़ें वो कर रही है। तो करण के फ़ायदे के लिए तो है भाई चुम घर के अंदर, बाकी हमें तो चुम कुछ करती हुई नज़र नहीं आ रही है। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। अच्छा शिल्पा जी से शुरू करते हैं भाई, आज का जो एपिसोड है उससे शुरू करते हैं कि क्या क्या घर के अंदर हुआ। सबसे पहले शिल्पा जी से पूछा जाता है कि आप बता दीजिए कि इस घर का किंग कौन है। तो किंग के नाम पे शिल्पा जी ने कहा इस बारी में Vivian का नाम नहीं ले सकती, क्योंकि वो करण का नाम नहीं लेना चाहती हैं और वो करण को कहीं से भी किंग नहीं समझती हैं। ना वो करण को किंग समझती हैं, ना वो करण को टाइम ऑफ गॉड समझती हैं, वो करण को कुछ भी नहीं समझती हैं। और ये बात करण को समझ में ही नहीं आ रही है। करण को ऐसा लग रहा है कि नहीं नहीं, हम तो यहाँ फैमिली फैमिली खेलेंगे, फैमिली बनाने आए हुए हैं हम। पता नहीं क्या ही समझ रहा है करण। मुझे तो बहुत डिसअपॉइंटमेंट होती है करण से, क्योंकि पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि वो बंदे में दम है, उसके अंदर है वो पावर की, वो गेम को बहुत अच्छे से खेल सकता है, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं खेल रहा है, भगवान ही जाने। तो शिल्पा जी कहती हैं कि मैं ये खुद ही रख लेती हूँ, मैं किंग बन जाती हूँ। तो सलमान सर ने वहाँ बोला भी कि भाई अब तो क्वीन है ना, किंग कैसे बन सकती है? तो नहीं नहीं, अभी तो मैं किंग ही बन सकती हूँ। तो उन्होंने खुद को चूज़ कर लिया कि मैं किंग हुई इस घर का, बल्कि हमें वो कहीं से भी किंग विंग कुछ नज़र नहीं आती हैं। हमें बस ये नज़र आता है कि वो एक आ, बस वो रोती रहती हैं, या तो या तो Vivian को सपोर्ट करती रहती हैं, Vivian के उनसे बात ना करे तो उनको दिक्कत होती है। मतलब उनका जो गेम है वो टोटली मुझे Vivian के इर्द गिर्द ही घूमता है। हाँ, वो अपने फ़ायदे के लिए केवी के साथ ज़रूर बैठती हैं, ये चीज़ भी हमें नज़र आती है। फिर चाहत से पूछा गया चाहत क्वीन बता दो, और चाहत को भी ये ताना मारा गया कि अब तुम ये मत कह देना कि मैं ही किंग हूँ, मैं ही क्वीन हूँ, क्योंकि मैं ही हीरो, मैं ही हीरोइन अपने शो की, और ये सारी चीज़ें। तो उसने कहा कि नहीं, मुझे क्वीन शिल्पा मैम नज़र आती हैं। अब चाहत को क्यों नज़र आती हैं क्वीन शिल्पा मैम, भगवान जाने, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है, मुझे कोई क्वालिटी नज़र नहीं आती है शिल्पा मैम में क्वीन वाली, है ना। तो उनको क्वीन नज़र आती हैं क्योंकि वो बड़ी हैं, वो बड़ी पोलाइटली बात करती हैं, इसलिए उनको क्वीन नज़र आती हैं। अच्छा, करण से पूछा गया कि आप बता दो भाई गुलाम यहाँ पे कौन है, तो उसने अविनाश का नाम लिया, कहा कि Vivian के गुलाम आजकल बन के ये घूम रहे हैं। तो देखो ये चीज़ तो है, Vivian के Vivian, ईशा, एलिस और अविनाश, ये तीनों चारों एक ग्रुप में तो हैं, वो हमें बहुत क्लियर दिख रहा है, वो चारों एक दूसरे के साथ भी खड़े हैं, ये चीज़ें भी हमें नज़र आ रही हैं। तो अविनाश को भी पता है कि भाई अभी टाइम ऑफ गॉड Vivian है तो उसके लिए तो मुझे चीज़ें करनी ही पड़ेंगी। और वहाँ पे चाहत का भी कहना था कि हाँ ये पूरा गुलाम बन के घूम रहा है, ये कभी कप लाता है, कभी पानी लाता है, कभी चाय लाता है, कभी बर्तन धोता है, मतलब ये सारे काम करता है। वहीं जब चाहत की बारी थी तो वो एक भी काम नहीं कर रहा था। तो यहाँ पे मुझे फिर ये लगता है कि भैया Vivian उसके ग्रुप का है, Vivian और उनकी बहुत बनती है, Vivian ने उसके वीक डेज में उसको सपोर्ट किया है तो वो Vivian का काम करता है। अब उसको तुम गुलाम कह लो या कुछ भी कह लो, तुम लोग खुद ही डिसाइड करो कि वो क्या है। विक्टिम कार्ड कौन खेलता है, Vivian से पूछा गया तो Vivian का कहना था कि भैया चाहत ऑब्वियस था, बहुत ऑब्वियस था कि या तो वो चाहत का नाम लेता या तो वो करण का नाम लेता या तो वो Shrutika का नाम लेता, क्योंकि दो तीन ही लोग हैं घर के अंदर जिनका नाम Vivian ले सकता है। तो उसने चाहत का नाम लिया और वो ये बोला कि वो बहुत प्रताड़ित है इस घर में, आ, उसके दिमाग में कुछ चीज़ें चल रही होती हैं तो वो अपने दिमाग में रख लेती है, वो वेट करती है कि जब चार लोग बैठेंगे फिर मैं उसके सबके सामने ये बातें डिस्कस करूँगी, अगर उसे कोई प्रॉब्लम है तो वो मेरे से आके बात क्यों नहीं करती है। Vivian, यहाँ पे आपको ये समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि वो आपसे बात करने के लिए गई थी, लेकिन आपने जिस तेवर में उससे बात किया ना वो बिल्कुल भी सही तेवर नहीं था। तो जब वो एक बार आपके पास गई, आपने उससे बहुत गंदे तरीके से बात की, उसने सॉरी भी बोला आपको, लेकिन ना आपने खुद सॉरी फील किया, ना आपने उससे कोई बात करी और ना उसने आपने उसकी सॉरी को एक्सेप्ट किया, बल्कि आपने तो एक चीज़ बोली वहाँ पे कि मैं ठीक है तुम्हारी सॉरी ले लेता हूँ, लेकिन आगे नए चिट्ठे खुलेंगे, नए झगड़े होंगे और उसमें मैं पीछे नहीं हटने वाला हूँ। तो भाई जब आपने जंग का ऐलान कर ही दिया है चाहत के साथ, तो चाहत कैसे आपके आपके साथ जाके बात करे? और आप इतने कायदे से तो बात करते नहीं हो चाहत के साथ कि चाहत आपसे बात कर ले। तो वहाँ पे मुझे Vivian ही Vivian ही गलत लगते हैं कि उन्होंने जो बोला उस बात में मुझे कोई दम नहीं नज़र आया। चाहत से पूछा गया कि चाहत आपके लिए विक्टिम कौन है, तो उसने कहा कि सर मुझे तो नहीं लगता कि यहाँ पे कोई विक्टिम कार्ड प्ले कर रहा है। ये वाली सारी चीज़ें। Shrutika को बुलाया गया और Shrutika से एज कार्ड जब पूछा गया तो उसने सीधा कहा कि भाई मेरे लिए तो शिल्पा जी हैं, और शिल्पा जी आज जो शिल्पा जी की जली पड़ी है Shrutika को लेकर के, वो हमें क्लियरली नज़र आया था कि वो अगर उसको जब पूछा गया तो क्यों सलमान के आगे वो बोली नहीं, बल्कि शिल्पा जी को तो प्रॉब्लम इस बात से है कि उसने इनको एज कार्ड भी बोल दिया, उसने इनको आ, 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 क्या बोला था और फेक भी बोल दिया कि फेक बन के वो यहाँ दिन निकाल रही हैं। तो शिल्पा जी की तो भाई जली पड़ी है बहुत ज़्यादा वाली Shrutika से, और आगे आने वाले दिनों में Shrutika और शिल्पा जी की बहुत गंदी वाली फाइट हमें देखने को मिल सकती है।
ईशा को बुलाया गया गर्ल कार्ड ऑब्वियस सी बात है, वो चाहत का ही नाम लेती कि क्योंकि चाहत ही कई बारी कहती रहती है कि एक लड़की के साथ ऐसा किया, एक लड़की के साथ ऐसा किया। करण को बुलाया गया कि विक्टिम कार्ड निकालने की कोशिश कौन करता है? अच्छा हाँ ये पूछा गया कि यहाँ पे विक्टिम बनने की ट्राई कौन करता है? तो उनका कहना था कि चाहत है जो कि विक्टिम प्ले करना चाहती है। मुझे यहाँ पे करण का ओपिनियन एक्चुअली समझ ही में नहीं आया, क्योंकि सलमान सर ने भी फिर ये बात को क्लियर किया कि करण बटरिंग कर रहे हो तुम यहाँ पे और मत करो। तो वाकई में करण, तुम थोड़ा सा ना फ्रंट फुट पे आके खेलो तो ज़्यादा मज़ा आए, लेकिन पता नहीं क्यों तुम फ्रंट फुट पे तो आ ही नहीं पा रहे हो। तो ये वाली सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। धमकी कार्ड, वो ये सब चीज़ें ना बड़ी ऑब्वियस ही थी रजत को। अविनाश ने वो ने, ने कहा कि भैया रजत हैं, ये टाइम गॉड की से ये कहते हैं कि आप अपनी योग्यता दिखाओ, और जब Vivian सामने आता है तो उसके आगे वो भीगी बिल्ली बन जाते हैं। तो Vivian ही है जो कि धमकियाँ देते रहते हैं घर के अंदर, और उनको लगता है कि उनकी धमकियों से सब लोग डर जाएंगे। और हम कल भी देखेंगे, कल के एपिसोड में भी, कि Vivian और रजत के बीच में एक अच्छी वाली बहस होती है, जहाँ पे रजत कहते हैं कि भैया अगर तुम हमें अलाउ कर दो तो हम दिखा देते हैं Vivian कैसे यहाँ पे माफिया मांगते फिरेंगे। तो ये वाली सारी चीज़ें भी हमें नज़र आ रही थी। अच्छा, सलमान सर मस्ती कर रहे थे और सलमान सर बहुत प्यार से बात करते हैं रजत से, लेकिन रजत को ना कभी कभी चीज़ें लगता है कि यहाँ पे बिग बॉस का मतलब है सिर्फ सीरियस होना। भाई तुम वाकई में अगर अपने दिमाग को छोड़ के ना दिल से खेलोगे तो तुम बहुत अच्छे बंदे हो, तुम लोगों को पसंद भी आ रहे हो, क्योंकि जब तुम हंसते हो, जब तुम एंटरटेन होते हो, जैसे वो रसगुल्ला गया था ना तुम्हारे वाइट वाले मुंह में, और जब तुम परेशान हो रहे थे कि मैं इसको ना निगल पा रहा हूँ ना मैं इसको थूक पा रहा हूँ, वो बड़ा एंटरटेनिंग लग रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था तुमको देख के। तो तुम थोड़े वाकई में दिल से सोचो ना रजत, तो तुम काफ़ी अच्छा कर सकते हो और आगे तक जा सकते हो, तुम्हारे अंदर पोटेंशियल भी है। लेकिन हर चीज़ को सीरियस लेना मेरे हिसाब से ये सही नहीं है। सलमान सर ने भी बुलाया वहाँ पे परफॉर्मेंस के लिए, तो वहाँ पे भी तुम Vivian को बुला के और उसके आगे चीखम चिल्ली कर रहे हो, जबकि उसकी कोई ज़रूरत थी नहीं वहाँ पे, है ना। सब लोग तुम्हारा अग्रेशन वाला साइड देख चुके हैं, अब लोग एक नॉर्मल रजत को देखना चाहते हैं कि रजत एक्चुअल में कैसा है, वो अगर गुस्सा थूक दे तो उसके बाद वो कैसा है, वो देखना चाहते हैं। तो वो वाली चीज़ हमें नज़र आई। Shrutika को बुलाया गया और Shrutika से Vivian वाले उसके बारे में बात की गई, Vivian के टोन के बारे में। हालांकि मुझे वहाँ लगा कि सलमान सर उस टॉपिक को इग्नोर कर रहे थे अभी, क्योंकि अभी Vivian को भी तो चढ़ाया जाएगा ना कि Vivian अभी तो तुम चढ़ो चढ़ो चने की झाड़ पे, थोड़े और बदतमीजी से बात करो, थोड़ी और बदतमीजी से बात करो, बाद में तुमको एक दिन लपेटे में लिया जाएगा। तो अभी नहीं लिया जाएगा फ़िलहाल तो, क्योंकि अभी तो Vivian लाडला है और Vivian के अगेंस्ट एक भी बात नहीं है घर के अंदर।
हालाँकि वो खेल भी रहा है, वो अपने पॉइंट ऑफ़ व्यू को भी रखता है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे भी उसका वे ऑफ़ टॉकिंग थोड़ा सा अजीब लगता है, मुझे वो रूड लगता है काफ़ी। मुझे ऐसा लगता है कि ज़रूरी नहीं है कि आप जो बोल रहे हो वो ऐसा प्रोजेक्ट होना चाहिए कि जैसे आप डायलॉग डिलीवरी कर रहे हो यहाँ पे। नॉर्मल भी बात की जा सकती है, लेकिन वो Vivian में कमी तो नज़र आती है, वो नॉर्मल बात तो नहीं ही करता है। फिर वहाँ पे धोखेबाज के सामने नहीं खड़ा होता हूँ। अच्छा वो करण को बुलाया और करण के आगे उसने कहा कि मैं धोखेबाज के आगे तो नहीं ही खड़ा होता हूँ Vivian के। और करण वहाँ पे फन में लेके गया, आ यार खड़े होते हैं यहाँ पे मस्ती करते हैं। और करण ने फिर वो अपनी जो धमकी वमकी दी वो सब कुछ फॉर फन था। और मुझे थोड़ा अजीब लगता है कि करण तुम सीरियस क्यों नहीं हो रहे हो। एक करण है जो सीरियस नहीं हो रहा है और एक Vivian है जो कि वो अपनी सीरियसनेस नहीं खो रहा है, है ना। तो दोनों में ऑपोजिट तो हैं दोनों एक दूसरे के, और दोनों से ही उम्मीदें हैं कि दोनों घर के अंदर कुछ तो धमाल मचाने ही वाले हैं। फिर वो धोखेबाज के सामने, अच्छा तांडव रूम में करण को बुलाया गया और उनसे कहा गया कि भैया आप बता दीजिए कि आप किस किस को किक आउट करना चाहते हैं। करण ने सबसे लास्ट तक Vivian को रखा है और वहाँ पे Vivian का फिर एक आता है डायलॉग की भाई ये फिनाले तक मुझे नहीं रखेगा तो इंस्पिरेशन किससे लेगा और जलेगा किससे, ये वाला डायलॉग आता है। और वहाँ पे करण कहता है कि हाँ मैं लेता हूँ तेरे से इंस्पिरेशन, हाँ मैं तेरे से जलता भी हूँ, मतलब करण सॉर्टेड है तो ठीक है, तो कह ले इंस्पिरेशन, हाँ मैं तेरे से ही इंस्पिरेशन ले रहा हूँ और तेरे से ही जल रहा हूँ। तो ये वाली चीज़ें भी हमें नज़र आई। तो कर कहीं ना कहीं Vivian अपनी बातें क्लियरली रख देता है सामने और करण उसको एक्सेप्ट करने में ही लगा रहा लगा रहता है। बाकी वो फ्रंट फुट पे तो आके नहीं खेल रहा है, मैं बार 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 इस बात को कह रही हूँ। केवी के हिसाब से शहजादा पहले जाना चाहिए, शहजादा शहजादा चला भी गया। सेकंड नंबर पे बग्गा, थर्ड नंबर पे सारा, फोर्थ नंबर पे एलिश, ईशा, चाहत, अरफीन, रजत, अविनाश, Shrutika, शिल्पा, चुम, Vivian. मुझे समझ नहीं आया कि एलिस तक तो ठीक था, एलिस तक मुझे सही लगा, लेकिन आ, उसके बाद ईशा नहीं, ईशा मुझे थोड़ी उससे स्ट्रांग लगती है, तो मुझे लगता है कि उससे पहले अरफीन जा सकता है, है ना। हाँ मुझे ऐसा लगता है। या फिर चुम भी मुझे घर के अंदर कुछ करती हुई नज़र नहीं आ रही है, तो चुम भी जा सकती है। तो मुझे लगता है कि फिफ्थ नंबर पे ईशा की जगह पे चुम या अरफीन में से कोई हो सकता है। तो इन चलों को पाँच छः कर देते हैं। आ, सात पे फिर हम रखते हैं आ, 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 शिल्पा को रख लेते हैं, क्योंकि शिल्पा थोड़ी बहुत हाँ एज कार्ड तो खेली नहीं है घर के अंदर, तो शिल्पा को हम सात पे रख लेते हैं। आठ पे हम रखते हैं आ, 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 रजत, और मुझे भी लगता है कि रजत को ये लोग पहले निकालेंगे मेकर्स, मतलब फिनाले तक तो नहीं ही लेके जाएंगे, मुझे ऐसा लगता है, पता नहीं क्यों, क्योंकि ये सोचेंगे जो गेम है वो हमारे टीवी वाले कम्युनिटी में ही हो। Shrutika को रजत ने, रजत बोल रही हूँ मैं, करण ने कहा कि हम टेन नंबर पे निकालेंगे, जबकि मुझे लगता है कि Shrutika डिज़र्व करती है उससे बेटर, शिल्पा और चुम से तो बहुत अच्छा डिज़र्व वो करती है।
मुझे लास्ट में Vivian दिखता है, Shrutika दिखती है, अविनाश दिखता है, करण दिखता है, चाहत भी मुझे कहीं ना कहीं स्ट्रांग लगती है और रजत, ये लोग मुझे स्ट्रांग लगते हैं। ईशा है, लेकिन ईशा मेरे को लगता है कि वो सिक्स सिक्स टॉप सिक्स में आ सकती है ईशा, मुझे ऐसा लगता है। तो ये वाली सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। बाकी हाँ एलिस नहीं है भाई, वो छोटी छोटी बातों पे डिस्टर्ब होती है, वो दिखता भी है, वो बहुत चिड़चिड़ करती है एलिस तो एलिस तो भाई पहले ही जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा घर के अंदर। वैसे घर के अंदर दो वाइल्ड कार्ड जो आए हैं ना, वो काफ़ी धमाका करेंगे, मुझे ऐसा लग रहा है। लेकिन ये भी फिर बात है कि वाइल्ड कार्ड्स को थोड़ा घर के अंदर एडजस्ट होने में ना दिक्कत होती है, क्योंकि उनको कोई भाव दे नहीं दे नहीं रहा होता है। तो जब भाव नहीं मिलता है तो दिक्कत तो होती है। तो ये वाली सारी चीज़ें। अच्छा फिर एक और घर में टास्क कराया गया जहाँ पे Vivian को बुला के पूछा गया कि क्लास की कमी किसके अंदर है, तो उन्होंने चाहत पांडे को कहा कि चाहत पांडे में क्लास की कमी। अच्छा मुझे एक चीज़ थोड़ी सी अजीब लगी, एलिस को जब बुला के पूछा गया कि हाइजीन की कमी किसके में है, यानी कि अनहाइजीनिक कौन है, और मुझे वो चीज़ बहुत आ, मैं ये कहूँगी कि नहीं पसंद आई। उसने चाहत का नाम लिया और उसने क्लियरली बोला कि ये जब वॉशरूम यूज़ करती हैं और उसके बाद आ, किसी को भी जाना होता है तो हम उनको बुला के ले आते हैं कि भाई जो तुम करके गई हो उसको साफ़ करो अच्छे से। और ये मुझे लगता है कि थोड़ा सा नहीं भी इस मैटर पे बात की जाती तो ज़्यादा बेहतर था। और चाहत वहाँ पे कहती भी है कि भाई अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप पहले एक बार मेरे से तो बात करिए, लेकिन आप में से किसी ने भी मेरे से बात करना ज़रूरी नहीं समझा। आप डायरेक्ट आज वीकेंड के वार पे सलमान सर के आगे बोल रही हैं, तो ये तो कमाल की बात है। और ये मुझे लगता है कि नहीं होना चाहिए था, लेकिन फिर भी हुआ है। तो घर में Shrutika और Vivian के बीच में रात एक और लड़ाई हुई है, ये मैं नहीं बात कर रही हूँ। यहाँ पे सेल्फ कंट्रोल की कमी अविनाश से पूछा गया तो वहाँ पे उन्होंने रजत का नाम ले लिया। बहुत ऑब्वियस ऑब्वियस सी चीज़ें थी। ईशा से पूछा गया कि कॉमन सेंस की कमी किसमें है, तो उन्होंने चाहत का नाम ले लिया और चाहत को बोल दिया कि भाई इन्हीं के अंदर है चाहत, सेल्फ क्या कॉमन सेंस की कमी। अरफीन को बुला के पूछा गया कि पेशेंस की कमी किसमें है, तो उसने अविनाश का नाम ले लिया कि इनके अंदर ईगो बहुत ज़्यादा है, इनके अंदर पेशेंस नहीं है। शिल्पा से पूछा गया कि सच बोलने से कौन डरता है, तो उन्होंने बग्गा का नाम ले लिया और बग्गा ने कहा कि सर अगर गिफ्ट देने की बात है तो मैं भी इनको एक रिटर्न गिफ्ट देना चाहता हूँ, अगर आ, सच बोलने की बात है तो ये करण को भी टाइम ऑफ गॉड बना सकती थी, लेकिन इन्होंने Vivian को चूज़ किया और सच नहीं बोला। इन्होंने कहा कि मैं देखना चाहती हूँ, जबकि सच है कि शिल्पा Vivian को सपोर्ट कर रही थी। एलिस को बुलाया गया हाइजीन वाले मैटर पे, उन्होंने चाहत को। Shrutika को बुलाया गया फेक बन के घर में कौन दिन गुजार रहा है, तो उन्होंने शिल्पा का नाम लिया, जिससे शिल्पा की बहुत जली पड़ी है भाई कि Shrutika मेरे पीछे ही पड़ गई है। और Shrutika ने शिल्पा और Vivian दोनों के पीछे पड़ी हुई है वो, और मुझे कहीं ना कहीं वो सही भी लग रही है, क्योंकि क्योंकि जिस तरीके से आज ये वाली बात निकाली गई थी, टोन वाली बात, वहाँ पे सलमान सर भी उस बात को काटते हुए से नजर आ रहे थे। मेकर्स कान में बोल रहे होंगे पीछे से कि भाई अभी इस मैटर पे हमें बात नहीं करनी है, ये वाला मैटर हम बाद में उठाएंगे, तो अभी करने दो Vivian को जो वो कर रहा है।
सारा को बुला के पूछा गया लीडरशिप वाली बात की फॉलोअर बन के कौन यहाँ पे है तो उन्होंने कहा कि Vivian है जो फॉलोअर बन के हैं, अगर वो लीड करना चाहते हैं तो पहले वो आ, लीड बनने के चक्कर में वो लेट कर रहे हैं चीज़ों को और अगर वो लीडर हैं तो उनको सभी की बात सुननी चाहिए, ना कि सिर्फ कुछ सेलेक्टिव लोगों की बात सुननी चाहिए। वहाँ पे हालांकि सारा जो कहना चाहती थी वो कह नहीं पा रही थी, अरफीन ने फिर ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया और सलमान सर को समझ में आया और सलमान सर ने कहा भी कि हाँ Vivian, अगर तुम टाइम ऑफ गॉड हो तो तुमको सभी की सुननी तो चाहिए ही, ये तुम क्या कर रहे हो। रजत को बुलाया गया, बिना सोचे समझे फैसला कौन लेता है, तो उन्होंने कहा कि भैया ये भी शिल्पा जी को जाता है क्योंकि उनके अंदर दिमाग तो है ही नहीं, वो अपने दिमाग से नहीं चलती हैं, वो थोड़ा कंफ्यूज हैं और ये सारी चीज़ें। वो शायद ज़्यादा बोला कंफ्यूज, उन्होंने कहा कि भैया रजत हैं जो कि डबल ढोल की हैं, वो कभी इधर बसते हैं कभी उधर बसते हैं, वो पहले डिसाइड कर लेंगे वो कहाँ पे हैं। तो ये रहा मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू। आज के एपिसोड में सिर्फ मुझे दो ही चीज़ें पसंद आई हैं और वो है Shrutika, क्योंकि Shrutika ने जिस तरीके से Vivian को परेशान कर रखा है, Shrutika ने जिस तरीके से शिल्पा जी को परेशान कर रखा है, Shrutika ने जिस तरीके से डिकोड किया है कि भाई करण तेरे साथ भी बुरा हो रहा है, तू इस बात को जल्दी समझ जाए, लेकिन करण है तो समझने का नाम ही नहीं ले रहा, वो अभी फैमिली फैमिली खेल रहा है। करण भाई तू यहाँ फैमिली खेलने आया है, बिग बॉस खेलने आया है, तो सामने आओ और सामने बिग बॉस खेलो, ये फैमिली फैमिली मत खेलो, है ना। यहाँ पे शिल्पा को कहीं से भी आपकी नहीं नज़र आती हैं, हमें तो नहीं नज़र आती हैं एज ऑडियंस। ये वाली सारी चीज़ें हैं। बाकी घर के अंदर से शहजादे की एंट्री एंट्री एग्जिट हो चुकी है शहजादे की, और शहजादा अब घर के बाहर जाएगा, दिवाली मनाएगा और मस्त अपने न्यू ईयर वगैरह सेलिब्रेट करेगा, क्योंकि घर के अंदर वो कुछ कर तो रहा नहीं था। तो बढ़िया है कि शहजादा घर से बाहर चला गया। दो लोगों की एंट्री हो रही है, राठी और उनकी कशिश कशिश की एंट्री हो रही है। कशिश देखते हैं घर में क्या माहौल बनाती हैं। बाकी भाई मुझे लड़की में लग तो रहा है कि लड़ेगी झगड़ेगी और अब बवाल काटेगी। बाकी एपिसोड देखेंगे तभी ज़्यादा क्लैरिटी मिलेगी। कल रवि किशन आने वाले हैं शो में, तो रवि किशन क्या मसाला लेके आते हैं। पहले आप सबने देखा होगा शेखर सुमन आए थे, फिर उसके बाद अरबाज और सुहेल आते थे, अब इस बार रवि किशन आ रहे हैं। तो देखते हैं भैया ये क्या एंटरटेनमेंट वाला कोई पोर्शन लेके आते हैं या बोर करते हैं। चलो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो। मेरी वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, कोई देखता है नहीं मेरी वीडियो को, और इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ कि भाई मेरी भी तो वीडियो देख लो, थोड़ी मेरी वीडियो चल जाए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो।